जहाँ एक तरफ Dayaben की वापसी का इंतजार कर रहे फैंस खूब गुस्सा हो रहे हैं, मेकर्स के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं, शो को बंद करने की मांग उठा रहे हैं, तो वहीं इसी बवाल के बीच अब शो में एक नई एंट्री की खबरें सामने आ चुकी हैं। जी हाँ, नई हसीना एक बड़े किरदार को रिप्लेस करने वाली है और ये किरदार मिसेस रोशन सिंह सोढी का, जिसे शो में अब तक jennifer mistry ने निभाया था। हालांकि मेकर्स से विवाद के कारण जेनिफर ने इस किरदार को कुछ महीने पहले ही छोड़ दिया, लेकिन अब आपको बता दें कि इस बड़े किरदार को निभाएंगी एक्ट्रेस monaz-mevawalla. जी हाँ, तारक मेहता का उल्टा चश्मा में श्रीमती रोशन सिंह सोढी के रूप में अब एक्ट्रेस मोनाज नजर आने वाली हैं, जिनका स्वागत खुद शो के मेकर Asit Modi ने किया है। Asit Modi ने मोनाज का गर्मजोशी से स्वागत करते हुए अपनी फीलिंग्स भी शेयर की है। उन्होंने कहा, हम monaz-mevawalla को पाकर बहुत खुश हैं। एक्टिंग के प्रति उनकी प्रतिभा और जुनून निसंदेह किरदार और शो में एक नया आयाम जोड़ देगा। हम तारक मेहता का उल्टा चश्मा परिवार में उनका तहे दिल से स्वागत करते हैं। उम्मीद है कि उनका किरदार पहले से ही सीरीज में एक नया आयाम लाएगा और उनकी परफॉर्मेंस दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर देगी। वहीं monaz-mevawalla ने भी अपनी एक्साइटमेंट जाहिर की है। उन्होंने हालिया इंटरव्यू में कहा, मैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा परिवार का हिस्सा बनकर एक्साइटेड हूँ और काफी प्राउड महसूस करती हूँ। मुझे ये भूमिका पसंद है और इस मौके के लिए मोदी की आभारी हूँ। मैं इस किरदार में अपनी पूरी ऊर्जा और दिल लगाऊंगी। पहले Asit Modi के साथ काम करने के बाद मुझे पिछले पंद्रह सालों से हर तारक मेहता का उल्टा चश्मा सदस्य के प्रति उनका जुनून और समर्पण पसंद है। मुझे यकीन है कि सभी तारक मेहता का उल्टा चश्मा फैंस मुझे अपना प्यार देंगे और समर्थन देंगे। आपको बता दें कि इससे पहले मिसेस रोशन सिंह सोढी का किरदार jennifer mistry निभाया करती थी, लेकिन उन्होंने शो छोड़ने और प्रोड्यूसर Asit Modi पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था, जिसके चलते ये किरदार काफी चर्चा में आ गया। हालांकि अब देखना तो यह है कि मिसेस रोशन सोढी के किरदार में मनोज क्या फिट बैठेंगी और लोगों को अपनी एक्टिंग से वाकई में इम्प्रेस कर भी पाएंगी या फिर नहीं।